हम में से कभी कोई नहीं जाना चाहता अस्पताल, इसलिए मेरी कोशिश है कि आप कम से कम अस्पताल जाओ या फिर ना जाओ, बाकी आपकी मेहनत है, बताना मेरा फर्ज बनता है। तो आज की जो दोस्तों टॉपिक है वो है कि हम अपने वो कौन से कौन से पॉइंट को एक्टिवेट कराएं जिससे हम हजारों बीमारी को अपने शरीर से दूर रख सकें, हमारी जो रोग प्रतिरोध क्षमता वो बढ़ जाए। उसके साथ साथ कुछ नई प्रयोग। तो पहला प्रयोग दोस्तों ये है कि हमारा जो पाम का बीच का हिस्सा है, ये वाला हिस्सा और यहाँ पे वाला हिस्सा, हर रोज सुबह उठ के क्या करनी है, खाली पेट, जैसे आप बिस्तर से उठते हो, आपका जो डाइनिंग वगैरह एरिया है वहाँ पे आप आइए और जैसे ये आपका पाम है ऐसे इसको आप यहाँ रखें टेबल के ऊपर, और नीचे चाहो तो एक छोटा सा टॉवेल भी आप फोल्ड करके भी रख सकते हो। एल्बो जो है आपका, एल्बो से यहाँ आपको नीचे दबाव डालनी है इस तरीके से, और इसको क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज दोस्तों घुमानी है ऐसे, इस तरीके से। इसमें थोड़ा सपोर्ट के लिए आप नीचे टॉवेल ले सकते हैं। जब आप ये दबाव डालोगे आपको सीधे सीधे पांच फायदा होगा। नंबर एक, जिनका भी नाभि सेट नहीं होती है, जिन्हें नाभि की हमेशा समस्या लगी रहती है, हाजमा उनके एकदम खत्म है, खाना हजम नहीं होती है, एसिडिटी, गैस्ट्राइटिस, कंस्टिपेशन की हमेशा समस्या रहती है, वो समस्या उनकी सिर्फ पंद्रह दिन में ठीक हो जाएगी। और लगातार आप इसको कम से कम महीना डेढ़ महीना भी कर सकते हो। The minimum time is fifteen days to twenty one days, यानी दो से तीन हफ्ता। इस तरीके से आपको अपनी हथेली इस तरीके से रखनी है। यहाँ आपको दर्द ना हो इसलिए यहाँ नीचे आप टॉवेल वगैरह का सपोर्ट ले सकते हैं। और इस तरीके से आप क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे। जब क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे, ऊपर वाली हाथ की मुट्ठी जो है ये दोस्तों बंद रहनी चाहिए इस तरीके से, ये मुट्ठी आपकी बंद रहेगी और इस तरीके से आप घुमाओगे। यहाँ आपका पॉइंट नंबर 29 और उसके नीचे पॉइंट नंबर 26 होता है। इधर आपका पॉइंट नंबर 29 यानी आपका सोलर होता है। मैं आपको एग्जैक्ट पॉइंट भी दिखा देता हूं। This is the point, point number 29।
और जस्ट उसके नीचे यहाँ पे है पॉइंट नंबर 26, ठीक है। और थोड़ा इधर आते हो तो पॉइंट नंबर 27 स्टमक ये आ जाता है। इधर आ जाता है आपका स्टमक, इधर आ जाता है आपका kidney, यानी इधर आ गया पॉइंट नंबर 27, इधर आ गया आपका पॉइंट नंबर 26। एक हाथ में आपको दिखा रहा हूँ, देखो लोकेशन, पॉइंट नंबर 29 बीचों बीच ये आ गया यहाँ पे, यहाँ आपका आ गया kidney पॉइंट नंबर 26, यहाँ आ गया आपका पॉइंट नंबर 27, यानी जो thyroid है, thyroid के जस्ट नीचे वाला एरिया है, इतना एरिया ले लेता है, ठीक है। यहाँ ये वाला हिस्सा ये आ गया 27। अब आपको फिर से दिखा रहा हूँ, ये आप ऐसे फिक्स्ड कर रहे हो, ये तीनों पॉइंट एक साथ में एक्टिवेट हो रहा है इससे, और ये क्लॉकवाइज और ये एंटी क्लॉकवाइज, और फिर थोड़ा ऐसे दबाव डाल के भी अब रखिए। सेम हियर, इसको हाथ मुट्ठी बंद रखेंगे, इसको खुला रखोगे और नीचे एक टॉवेल वगैरह कुछ दे देना और इसको इस तरीके से दबाना है, clockwise and anti clockwise, clockwise anti clockwise करके आप कंटिन्यूसली करेंगे, तीनों पॉइंट एक साथ में स्टिमुलेट होगा दोस्तों। जबरदस्त और ट्रेमेंडस रिजल्ट है। इसको तीन तीन बार करके आप कर सकते हो और बीच बीच में आप इसमें दबाव डाल के दोस्तों इस तरीके से रखें। यह हाथ की मुट्ठी बंद होनी चाहिए और यह हाथ की मुट्ठी खुली रहनी चाहिए इस तरीके से, ये दबाव पड़ेगा। इससे आपका जो स्ट्रेस एंजाइटी रहता है दिमाग में वो ठीक हो जाएगी, kidney आपका बढ़िया रहेगा, आप शांत चित्त रहोगे, आपकी क्रिएटिविटी दोस्तों बढ़ेगी, जैसे पहले भी बताया जो जो प्रॉब्लम वो समाप्त हो जाएगी। उसके साथ साथ जो सबसे बड़ा फायदा है, बात, पीत और कफ तीनों आपके दोस्तों बैलेंस्ड हो जाएंगे। बात, पित्त और कफ शरीर में जो है ये बैलेंस्ड होंगे, क्योंकि ये बैलेंस बिगड़ता है तभी दोस्तों हमको बीमारी होती है। तो आपको बात, पित्त, कफ को बैलेंस करने के लिए भी इसका इस्तेमाल करनी है, जिससे आपको joint pain खत्म हो जाएगी, कमर दर्द, गर्दन दर्द, घुटना दर्द, हील पेन, जो हमेशा दर्द शरीर में लगा रहता है वो भी खत्म हो जाएगा। इस बात को याद रखें।
कि आप पेन फ्री भी होगे, स्ट्रेस फ्री होगे, एंग्जाइटी फ्री होगे, एसिडिटी, गैस्ट्राइटिस, कॉन्स्टिपेशन दोस्तों दूर होगा। उसके साथ साथ सबसे जो बड़ी लाभ है कि आप दिमागी तौर पे शांत रहोगे। जिनको इंसोमेनिया की दिक्कत हमेशा रहती है वो डिनर के पहले, ये डाइनिंग में बैठ के डिनर के पहले ये पॉइंट को इस तरीके से स्टिमुलेट करें, ऐसे clockwise and anti clockwise, clockwise and anti clockwise. एक टॉवल लेके भी आपको दिखा देता हूँ, कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो ऐसे रखो और ये क्लॉकवाइज, फिर एंटी क्लॉकवाइज, फिर क्लॉकवाइज। इस साइड पे जब लाओगे तो थोड़ा और प्रेशर डाल के लाना है। फिर ऐसे टाइट करके रखो, जैसे मैं देखो हाथ कैसे पकड़ा हूँ, ऐसे एल्बो को पकड़ के रखना है और टाइट करके प्रेशर करके पाँच सेकंड दस सेकंड रोको, फिर रिलीज, फिर ये हाथ रखो, फिर यहाँ से प्रेशर डालो इस तरीके से, फिर क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, फिर टाइट करके रखो। थोड़ा सा मूवमेंट करनी है और फिर टाइट करके ऐसे ऐसे पकड़ना है पूरा और ये दबाव डालनी है। तो ये जो तरीका है ये वात पित्त कफ को बैलेंस करने वाली तरीका है। इसलिए ये वीडियो को आपको देख के हर रोज़ सुबह सुबह तो बिस्तर में आपको करनी है। जिन्हें रात को नींद वगैरह नहीं होती वो डिनर के पहले करनी है और थोड़ा ऐसे करने के बाद एक हाथ को थोड़ा रफ करें अच्छे से और चेहरे पे इसको, इसका हीट आप दें। बहुत सारी समस्या इससे, आँख की समस्या, दांत की समस्या, ई एन टी सिस्टम पूरी परफेक्ट हो जाती है ये हीट जब जनरेट हम लोग करते हैं। उसके साथ साथ दोस्तों हमेशा जिनका जोड़ में, खास करके घुटने में दर्द रहती है, वो ये दोनों वाली जो पॉइंट है, ये वाली पूरे पैर को रिप्रेजेंट करते हैं दोनों, और ये आपका घुटने का पॉइंट होता है। इसको कुछ नहीं, जब भी टाइम मिलता है थोड़ा इसको मसाज करें, बीच वाली जो ये घुटने में आपको दर्द बहुत आराम पड़ जाएगी दोस्तों। ये और ये, ये और यहाँ, इस तरीके ये दोनों आपका पैर को रिप्रेजेंट करता है और ये बीचों बीच यहाँ नहीं आता है, ये वाला, ये दोनों आपका नी है। तो इसको जितना आप रब कर सकते हो, ऐसे ऐसे भी रब कर सकते हो, ऐसे भी रब कर सकते हो, यहाँ रब कर सकते हो और यहाँ भी कर सकते हो। इससे आपको घुटने में बहुत आराम पड़ जाती है।
उसके साथ साथ पॉइंट नंबर सत्रह का भी दोस्तों आप इस्तेमाल कर लेना, उसको भी दिखा देता हूं। यहां पे है पॉइंट नंबर सत्रह। इसके बीच में आपको एक बात कहना चाहूंगा, किताब में इसको पूरी अच्छे से डिस्क्राइब किया हूं, जिनके पास किताब है उनके समझ में तो आ ही जाता है, जिनके पास नहीं है मेरी किताब तुरंत आप online Amazon से मंगाएं और आज रेफरल इस किताब को दोस्तों इस्तेमाल करो। सीरियसली कहता हूं ये बात को, ये घर से आपका दवाई भगाएगा, मैं कह रहा हूं। बहुत मेहनत दस साल की है, घोर तपस्या है, तपस्या को घर लानी है, एक्यूरेसी के साथ एक्यूप्रेशर दोगे तभी काम करेगा, नहीं तो नहीं काम करेगा, तभी तो फेल हो जाते हो। फेल नहीं होना है हमें, घर में सजा के रखने के लिए नहीं बोल रहा हूं, घर में इसको रख के इसको देखोगे सीखोगे, कहीं भूल भटका ना हो जाए। ढाई हजार से ज्यादा टिप्स है, जरूर घर मंगा के रखो। ये हिंदी हो गया, ये अंग्रेजी हो गई। और जो लोग का एक्यूप्रेशर सीखने पे इंटरेस्ट है, जो सीखना चाहते हो, नहीं आ पाते हो मेरे पास, उनके लिए तो हमने एक डिजिटली इतना बढ़िया चीज बना ली है। ये देखो पूरी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का देखो, बी योर ओन डॉक्टर, 26 घंटे की ट्रेनिंग प्रोग्राम, 8 DVDs, चौंसठ जीबी की पेन ड्राइव के साथ है ये दोस्तों। ये आपको हमसे ही मंगाना पड़ेगा, यहां से ही भेजा जाता है। एक किताब आपके हाथ में हो और ये एक पूरा सेट हो एक्यूप्रेशर सीखने के लिए, तो मजा आ जाए लाइफ में, आपको कोई चीज की दोस्तों और तकलीफ नहीं होगी। इसके साथ साथ जो मैं अभी आपको बता रहा था यहाँ दोस्तों, अब मैं आपको पॉइंट नंबर सत्रह दिखा रहा हूं, रेफरेंस के लिए आप किताब का इस्तेमाल करेंगे। यहां आ जाता है आपका नी का पॉइंट, ये है पॉइंट नंबर सत्रह। बोथ हैंड में है, मैं एक हाथ में करके आपको दिखा रहा हूं। यहां पे है दोस्तों पॉइंट नंबर सत्रह से आप नी आर्थराइटिस को खत्म कर सकते हो। ये पॉइंट आपको सुबह शाम दो बार दबा सकते हो, पचास पचास के, या फिर तीन बार before breakfast, before lunch, before dinner, यहाँ पे आपको दबानी है। उसके साथ साथ ये वाली पॉइंट भी नी के लिए इस्तेमाल करनी है, ये हिप एंड नी के लिए है। जबरदस्त तरीके से इसका स्टिमुलेशन करिए तो आपको दोस्तों लाभ होगा इस तरीके से। और फिर यहाँ ये हाथ में यहाँ आप दबाएंगे, उसी तरीके से नी के लिए यहाँ दबाएंगे, सारा 50-50 टाइम्स के हिसाब से दबा। और जो जॉइंट वाली है ये 30 टू 50 टाइम्स आपको दबानी है। रेगुलर दबाते रहोगे दिन भरी में तो आपका दोस्तों नी भी ठीक हो जाएगा, हिप में जिनको एवियन की प्रॉब्लम रहती है उसमें भी काफ़ी आराम पड़ जाएगी, और जो गैप एकदम कम हो जाती है वो गैप भी मेंटेन रहेगी। आपका नर्व जहाँ पे ब्लॉक हो रही है वो ब्लॉकेज भी दोस्तों खुल जाएगी। ठंडा चीज़ अवॉइड करें, खट्टा चीज़ अवॉइड करें, थोड़ा जो लाइट एक्सरसाइज मैंने बताया है वो आप करें। वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। कुछ लाभ होता है कमेंट बॉक्स में जरूर डालें। उम्मीद मेरे से ना करो कि मैं हर एक को जवाब दे सकूं, मगर आप जरूर फायदा होता है तो अप्रिशिएट करिए। साथ जुड़े रहिए।
अच्छा काम करिए, देश का नाम ऊंचा रखें और किसी को कभी घृणा के नज़र से ना देखें, सबको प्रेम करें तो आपके अंदर भी अच्छा ही आएगा और उसी से आपको अच्छी एनर्जी मिलेगी और सेहत भी अच्छी रहेगी, एनर्जी आपकी ब्लॉक नहीं होगी। इसी बात के साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूं। जय हिंद, जय भारत।